हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ मैं आपका। तो आज हम बनाएँगे बेसन का लड्डू। तो besan ke laddu तो सभी का फेवरेट होता है, सभी को बहुत पसंद होता है। तो बिल्कुल मुँह में घुल जाने वाला ये लड्डू आज हम बनाएँगे घर पर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ एक भारी तले का कढ़ाई लिया है, तो इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी घी। तो घी वज़न के हिसाब से अगर देखा जाए तो मैंने यहाँ डेढ़ सौ ग्राम घी लिया है। आप जितना लड्डू बनाना चाहते हैं तो आप उसी हिसाब से घी ले लीजिएगा। तो घी जैसे ही पिघल जाएगा इसमें हम डालेंगे दो कटोरी बेसन। तो बेसन लगभग मैंने यहाँ तीन सौ ग्राम लिया है। तो बस इसे हम डाल देंगे और डाल देने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि घी में बेसन अच्छे से मिक्स हो जाए। तो बेसन को हमें 20 से 25 मिनट के लिए बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हमें भून लेना है। तो देखिए घी काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गया है, लेकिन इसे हमें अभी फ्रेंड्स 20 से 25 मिनट के लिए भूनना है, जब तक बेसन का कलर चेंज ना हो जाए और बेसन में से घी रिलीज़ ना हो जाए तब तक आपको इसे भूनते रहना है। तो आप इसे कंटिन्यू चलाते हुए आप इसे 20 से 25 मिनट के लिए भून लीजिएगा। और देखिए इसे भूनते हुए 10 मिनट हो चुके हैं और बेसन का कलर भी आपको चेंज दिख रहा होगा और बेसन घी छोड़ना शुरू कर दिया है। तो बेसन को अभी भूनते हुए 15 मिनट हो चुके हैं। तो घी अभी बेसन और रिलीज़ करेगा, तो आप इसे कंटिन्यू चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पे आप इसे भून लीजिएगा। और फाइनली देखिए इसे 25 मिनट हो चुके हैं। तो बेसन ने काफ़ी अच्छे से घी छोड़ दिया है और कलर भी इसका आपको चेंज दिख रहा होगा, बिल्कुल ब्राउन सा हो गया है ये देखिए। तो अब इसमें हम क्या करेंगे कि वन ड्रॉप जितना इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। अगर आप इसमें फूड कलर नहीं ऐड करना चाहते हैं तो आप इसमें केसर वाला दूध आप ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम, बस दो मिनट के लिए इसे हम भून लेंगे। और देखिए बेसन कितना अच्छे से ये भून गया है। तो अब इस स्टेज पे हम डालेंगे सूजी यानी रवा। तो तीन से चार चम्मच जितना हम इसमें सूजी डालेंगे और बस इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है बेसन के साथ। इससे क्या होगा कि आपका लड्डू जो है बिल्कुल दानेदार बनेगा। जो बाहर वाले जो लड्डू मार्केट वाले जो होते हैं ना, जो क्रंचीपन देते हैं, ऐसे खाते हैं तो ऐसा लगता है जैसे कि कुछ इसमें दानेदार जैसा कुछ इसमें है, तो बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। तो बिल्कुल उसी का टेस्ट आपको ये सूजी देगा। तो गैस का फ्लेम आप बंद कर दीजिएगा अब। और इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ बादाम और बारीक कटा हुआ पिस्ता। तो आप अपनी पसंद का कोई सा भी इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकती हैं।
तो जब भी आप ड्राई फ्रूट्स ऐड करिएगा, आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिएगा और अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा इसे हम ठंडा हो जाने देंगे और थोड़ा जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसे हम निकाल लेते हैं। तो देखिए मैंने मिक्सचर को प्लेट में निकाल लिया है। अभी आपको ये मिक्सचर थोड़ा गीला लग रहा होगा। तो जैसे ही आप इसमें जब चीनी ऐड करेंगे तो ये बिल्कुल भुरभुरा सा हो जाएगा। जैसे लड्डू बांधने का जो मिक्सचर होता है तो बिल्कुल उसी तरीके से हो जाएगा। तो आधा कप मैंने अभी इसमें चीनी ऐड किया है। आधा छोटा चम्मच हम डाल देंगे इलायची का पाउडर और बस चम्मच से पहले इसे हम मिक्स कर लेंगे ताकि हमारा हाथ ना जले। अगर ये मिक्सचर थोड़ा गर्म है तो, अगर आपको ये मिक्सचर थोड़ा ठंडा लग रहा है तो आप इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करिएगा। और जैसे जैसे आप इसे मिक्स करेंगे ये बिल्कुल भुरभुरा सा होता जाएगा। जैसे लड्डू बांधने वाला जो मिक्सचर तैयार होता है तो बिल्कुल उसी तरीके से हो जाएगा। अभी आपको ये मिक्सचर थोड़ा ढीला लग रहा होगा, लेकिन अभी इसमें हम चीनी और ऐड करेंगे। तो लड्डू किसी को क्या होता है कि किसी को ज़्यादा मीठा पसंद होता है, किसी को कम होता है, तो चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए लड्डू बांधने का मिक्सचर हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। और बस थोड़ा सा हम पोर्शन लेंगे और बस लड्डू गोल गोल इस तरीके से हम बांधना शुरू करेंगे। देखिए ये लड्डू कैसे बने हैं। देखिए अभी आपको ये लड्डू सॉफ्ट लग रहे होंगे, लेकिन जैसे आप इसे रूम टेम्परेचर पे आधा घंटा के लिए रख रख देंगे तो ये बिल्कुल लड्डू जैसा हो जाएगा। और एक एक करके हम इसी तरीके से लड्डू बांधना शुरू करेंगे। तो लड्डू का साइज़ आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स कितना प्यारा और कितना चिकना चिकना ये लड्डू बनकर तैयार हो गया है। तो देखिए मैंने सारा लड्डू बनाकर रेडी कर लिया है। तो अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा बादाम और केसर से गार्निश कर लेंगे। अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वरना आप इसी तरीके से लड्डू को सर्व कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि ये थोड़ा सा देखने में बिल्कुल मार्केट जैसा लगेगा। और देखिए हमारा बेसन का लड्डू बनकर तैयार हो गया है। अभी आपको ये लड्डू सॉफ्ट लग रहे हैं क्योंकि अब ये लड्डू गर्म है तो अभी आपको ये सॉफ्ट लगेंगे। जैसे ही आप इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे तो ये बिल्कुल लड्डू जैसा स्टिकी हो जाएगा। देखिए तो मैं आपको उठाकर दिखा रही हूँ और मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि ये लड्डू हमारा कैसा बना है। देखिए बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला और बहुत ही दानेदार ये टेस्टी लड्डू बनकर तैयार हो गया है। तो अपने हाथों से बनाकर लड्डू खाने का मज़ा अलग ही होता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you.